जावा सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
आज के इस वीडियो में मैं आपको throw keyword के बारे में बताऊंगा। तो जावा का मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक में से ये भी एक है। इंटरव्यू में हमेशा पूछा जाता है, बताइए throw keyword क्या होता है, throw keyword यूज़ करने का पर्पस क्या है, हम किस केस में इसे यूज़ करेंगे। तो चलिए हम आपका एक एक डाउट क्लियर करते हैं। सबसे पहले देखते हैं what is throw. Throw keyword is used to throw the user defined और customize exception object to the JVM explicitly. For that purpose we use throw keyword. Throw keyword हम खुद का अगर एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट क्रिएट करके जेवीएम को थ्रो करना चाहते हैं एक्सप्लिसिटली, उस केस में हम यूज़ करते हैं throw keyword. जैसे हम आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाते हैं। सबसे पहले हमारा एक कंडीशन होगा, मान लो अगर एज लेस देन 18 होता है, ठीक है, तो यहाँ पे हम एक एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। उसका नेम क्या रहेगा, हम यूज़र डिफाइंड एक्सेप्शन बना रहे हैं तो कुछ भी यहाँ पे हम नेम ले सकते हैं, ठीक है, इनवैलिड एज एक्सेप्शन, ये हमारे एक्सेप्शन का नेम है। और यहाँ पे हम कुछ भी मैसेज दे सकते हैं, जैसे can not eligible for vote, ये हमारा मैसेज है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने खुद का देखो user defined exception object new keyword से क्रिएट करा है और कंडीशन लगाया है कि अगर एज 18 से कम रहेगा तो जेवीएम के पास हमें इस एक्सेप्शन को क्या करना है, थ्रो कर देना है। तो थ्रो करने के लिए जावा में एक कीवर्ड है जिसका नाम है throw keyword. Throw keyword का इतना ही काम है कि यूज़र डिफाइंड एक्सेप्शन को एक्सप्लिसिटली जेवीएम के पास थ्रो कर देना। और मान लो एज 18 से ज़्यादा होता है तब क्या होगा, तब यहाँ पे अपने पास एक एल्स ब्लॉक होगा और एल्स ब्लॉक में हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं एलिजिबल फॉर वोट। आप वोट के लिए एलिजिबल हैं क्योंकि आपका एज कितना है, 18 प्लस है। तो ये हो गया हमारा सिंपल सा एग्जांपल जो मैंने आपको डेफिनेशन में करके दिखाया। हम एक और एग्जांपल आपको यहाँ पे शो कर रहे हैं ताकि आपका डाउट हम और क्लियर कर सकें कि कैसे हम throw keyword में एक्सप्लिसिटली काम करते हैं और अगर हम throw keyword यूज़ नहीं करेंगे तो जेवीएम कैसे इंटरनली उसी काम को करता है। मान लो यहाँ पे सबसे पहले हमने system dot out dot print L N में लिख दिया टेन डिवाइड ज़ीरो, तो यहाँ पे अरिथमेटिक एक्सेप्शन आएगा थ्रेड मेन में, तो ये काम इंटरनली होगा और इस काम को कौन कर रहा, जेवीएम कर रहा। लेकिन अगर सेम काम को हम खुद करेंगे तो वो क्या होगा, हम लिखेंगे थ्रो न्यू और यहाँ पे एक्सेप्शन का नेम क्या है, अरिथमेटिक अरिथमेटिक एक्सेप्शन, और उसके बाद यहाँ पे हम एक मैसेज दे सकते हैं डिवाइड बाय ज़ीरो। तो यहाँ पे दोनों प्रोग्राम का रिजल्ट सेम आएगा, ये भी मेन मेथड के अंदर है, ठीक है, इतना आप समझ के रखो, ये भी मेन मेथड के अंदर है और ये भी अपना एक सेपरेट मेन मेथड के अंदर है। तो अगर आप दोनों प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए जाएंगे तो यहाँ पे जो एक्सेप्शन एरर आपको मिलेगा सेम एक्सेप्शन एरर यहाँ पे भी मिलेगा, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं होगा, लेकिन डिफरेंस इतना होगा कि यहाँ पे जो भी एक्सेप्शन एरर अकर हो रहा है उन सभी को इंटरनली जेवीएम अंदरे अंदर अपने से करके दे रहा है, ठीक है। और यहाँ पे हम खुद एक्सप्लिसिटली देखो अरिथमेटिक एक्सेप्शन जेवीएम के पास throw keyword की मदद से थ्रो कर रहे हैं, तो यहाँ पे सारा काम इम्प्लिसिटली हो रहा है और यहाँ पे सारा काम एक्सप्लिसिटली हो रहा। तो चलिए इसी चीज़ को हम आपको प्रूव करके देते हैं जिससे आपका डाउट और अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
प्रोग्राम में आप देख सकते हैं हमने थ्रो डेमो नाम का एक क्लास बनाया है और इस क्लास के अंदर हमारे पास ये रहा हमारा मेन मेथड। तो अगर इस मेन मेथड के अंदर हम सिंपल सा प्रोग्राम लिखें जैसे system dot out dot print L N और यहाँ पे हम क्या लिखें टेन डिवाइड ज़ीरो। तो अगर इस प्रोग्राम का आउटपुट मैं आपको दिखाऊंगा तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा इसका आउटपुट। हमने प्रोग्राम को कंपाइल कर दिया है, देखो प्रोग्राम हमारा कंपाइल हो रहा है, कंपाइल हो चुका है। अब इसे हम रन करेंगे तो यहाँ पे देखो एक्सेप्शन इन थ्रेड मेन, मतलब मेन थ्रेड में एक एक्सेप्शन आया है, उसका नेम क्या है Java dot lang dot arithmetic exception. ये जो अरिथमेटिक एक्सेप्शन है ये एक प्री डिफाइंड एक्सेप्शन है, जावा में ये एक क्लास भी है, तो ये जावा के लैंग पैकेज में अवेलेबल है। एक्सेप्शन का नेम क्या है डिवाइड बाय ज़ीरो, और लाइन नंबर फाइव पे ये एक्सेप्शन अकर हुआ है जहाँ पे हमने नंबर को डिवाइड करा था। तो इस केस में देखो जितना भी ये मैसेज आया, जितना भी सारा काम हुआ है, ये सारा काम इम्प्लिसिटली हुआ है। यहाँ पे सारा काम जेवीएम ने खुद से करा है। लेकिन अगर आप खुद का एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट क्रिएट करना चाहते हैं तब आप क्या करेंगे, throw keyword यूज़ करेंगे। तो अभी हम खुद का एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं तो न्यू कीवर्ड हम यूज़ करेंगे ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए। हमारा एक्सेप्शन होगा सेम अरिथमेटिक एक्सेप्शन और इसके अंदर से हम एक मैसेज पास कर देते हैं, वो मैसेज क्या होगा डिवाइड बाय ज़ीरो, ठीक है। ये हमने अपने से अभी देखो खुद से एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट क्रिएट करा है और उसे हम थ्रो कर रहे हैं जेवीएम के पास कि अभी आप हमारे इस एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट को हैंडल करिए। तो इस केस में हम एक्सप्लिसिटली थ्रो कर रहे हैं खुद से बना के। तो इसका रिजल्ट आप देख लो सबसे पहले।
तो यहाँ पे देखो हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो गया है। अब इसे हम क्या करेंगे, अब इसे हम एग्जीक्यूट करेंगे। तो आप देखो जो प्रीवियस आउटपुट आया था ये वाला और इस आउटपुट में क्या डिफरेंस है, कोई डिफरेंस नहीं है, एकदम एग्जैक्ट वही सेम आउटपुट यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका है। देखो exception in thread main java dot lang dot arithmetic exception divide by zero यहाँ पे भी था, at throw demo dot main method के अंदर लाइन नंबर सेवन, यहाँ पे लाइन नंबर फाइव, क्योंकि हमने अभी लाइन नंबर सेवन पे काम किया हुआ है। लेकिन दोनों में अंतर क्या है, ये वाला जो सारा काम था ये सारा काम इंटरनली हुआ है और ये वाला सारा काम जो है वो हमने खुद से एक्सप्लिसिटली किया है। हमने खुद से अरिथमेटिक एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट क्रिएट करा और throw keyword की मदद से जेवीएम के हमने थ्रो किया, इसीलिए इसका नाम है थ्रो। खुद से एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट आप बनाइए और जेवीएम के पास थ्रो कर दीजिए, तो जेवीएम क्या करेगा, उस एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट को कैच करेगा, उसके बाद हैंडल करेगा। तो ये होता है main purpose throw keyword use करने का। अगर आप मान लो खुद से अपना यूज़र डिफाइंड एक्सेप्शन बना रहे, जैसे मान लो यहाँ पे आप खुद का एक यूज़र डिफाइंड एक्सेप्शन बना रहे इनवैलिड एज एक्सेप्शन, ठीक है, ये आप खुद का एक्सेप्शन बना रहे हैं, तो आप इस तरह से खुद का इनवैलिड एज एक्सेप्शन बना के जेवीएम को थ्रो कर सकते हैं हैंडल करने के लिए। throw keyword आपको तब यूज़ करना है जब आप खुद का अपना एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट क्रिएट करके जेवीएम को थ्रो करना चाहते हैं, उसी पर्पस के केस में हम throw keyword यूज़ करते हैं। और हमेशा ध्यान रखिएगा throw keyword user defined exception के साथ ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि प्री डिफाइंड एक्सेप्शन में तो इंटरनली जेवीएम भी उसी काम को कर ही देता है। इसीलिए आपको इस तरह से यूज़र डिफाइंड एक्सेप्शन जो आप खुद क्रिएट कर रहे हैं, इस तरह के एक्सेप्शन में आप throw keyword का यूज़ करिएगा। इनवैलिड एज एक्सेप्शन बना के जेवीएम को थ्रो कर सकते हैं हैंडल करने के लिए। तो अगर आप यूज़र डिफाइंड एक्सेप्शन में काम कर रहे हैं तब आपको throw keyword यूज़ करना है। तो इसका प्रोग्राम भी मैं आपको अपने अगले वीडियो में बना के दूंगा, जहां पे हम आपको थ्रो और थ्रोज दोनों कीवर्ड यूज़ करके इस एक्सेप्शन को हैंडल करके दिखाएंगे। तो आने वाले वीडियो में सबसे पहले हम थ्रोज कीवर्ड देखेंगे, उसके बाद इनवैलिड एज एक्सेप्शन का प्रोग्राम भी आपके साथ डिस्कस करेंगे।